आज हम सीखेंगे चित्रालेख के बारे में। पिछले वीडियो में हमने सीखा कि आंकड़े यानी डेटा संख्याओं के वे संग्रह हैं जो कुछ सूचनाएँ देने के लिए एकत्रित किए जाते हैं। ऐसी क्रिया जिससे हम किसी विषय से संबंधित सूचना एकत्रित यानी कलेक्ट करते हैं, उसे आंकड़ों का अभिलेखन यानी डेटा रिकॉर्डिंग कहते हैं। यथाप्राप्त आंकड़े यानी रॉ डेटा अर्थात मूल रूप में एकत्रित की गई सूचनाओं से कोई निष्कर्ष निकालना सरल नहीं होता, इसलिए हम आंकड़ों का संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा करते हैं। आज हम आंकड़ों को निरूपित करने का एक दिलचस्प तरीका समझेंगे। इस आलेख को देखिए। इसमें आइसक्रीम विक्रेता ने बेची हुई आइसक्रीम का नाम और उनकी संख्या दर्शाई है। वीडियो रोककर इसे समझने की कोशिश कीजिए। हमें दिया गया है कि एक चित्र पाँच आइसक्रीम को निरूपित करता है। यहाँ स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम की पंक्ति में पाँच चित्र बने हैं। तो बताइए, आइसक्रीम विक्रेता ने कितनी स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बेची? बिल्कुल सही, उसने पाँच गुणा पाँच बराबर पच्चीस स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बेची। इसी प्रकार आप दूसरे प्रकार के आइसक्रीम की संख्या पता कीजिए। क्या यह आसान है? हाँ, यह बहुत आसान है। यहाँ चॉकलेट आइसक्रीम के पंक्ति में छह चित्र बने हैं, जिसका अर्थ है कि आइसक्रीम विक्रेता ने छह गुणा पाँच बराबर तीस चॉकलेट आइसक्रीम बेची। यह आलेख हमें आंकड़ों को सिर्फ देखकर समझने में सहायता प्रदान करता है। हमें इस आलेख में संख्याएँ नहीं दी है, लेकिन फिर भी हम सिर्फ चित्रों को देखकर आसानी से आंकड़ों से संबंधित सवालों का जवाब पता कर सकते हैं। ऐसा आलेख जिसमें आंकड़ों को चित्रों, वस्तुओं या वस्तुओं के भागों के रूप में निरूपित किया जाता है, एक चित्रालेख यानी पिक्टोग्राफ कहलाता है। किसी भी चित्रालेख में एक जैसे चित्रों का प्रयोग किया जाता है जो आंकड़ों को निरूपित करते हैं। साथ ही साथ हमें एक चित्र का मान भी दिया हुआ होता है, जिसके उपयोग से हम आलेख को समझ सकते हैं। चित्रालेखों के उपयोग से हम काफ़ी जानकारी हासिल कर सकते हैं। जैसे दिए चित्रालेख में हम आइसक्रीम विक्रेता द्वारा बेची गई प्रत्येक प्रकार की आइसक्रीम की संख्या पता कर सकते हैं। साथ ही साथ हम बिना संख्या पता किए इनकी तुलना भी कर सकते हैं। जैसे, क्या आप बता सकते हैं यहाँ आइसक्रीम विक्रेता ने सबसे अधिक संख्या में कौन से प्रकार की आइसक्रीम बेची? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। यहाँ चॉकलेट आइसक्रीम के पंक्ति में सबसे अधिक चित्र बनाए गए हैं। इससे यह पता चलता है कि आइसक्रीम विक्रेता ने सबसे अधिक चॉकलेट आइसक्रीम बेची है। इसी तरह हम यह भी देखते हैं कि यहाँ मैंगो आइसक्रीम के पंक्ति में सबसे कम चित्र बनाए हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि आइसक्रीम विक्रेता ने सबसे कम मैंगो आइसक्रीम बेची है। क्या आप बता सकते हैं आइसक्रीम विक्रेता ने मैंगो आइसक्रीम से कितने अधिक संख्या में चॉकलेट आइसक्रीम बेची है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। पता करने के लिए हमें दोनों की संख्या ज्ञात करना आवश्यक नहीं। हम चॉकलेट आइसक्रीम के पंक्ति में बनाए चित्रों की संख्या से मैंगो आइसक्रीम की पंक्ति में बनाए चित्रों की संख्या को घटाएँगे, जिसका परिणाम है चार, यानी कि चार चित्र अधिक है। और फिर हम पाँच गुणा चार करके संख्या बीस प्राप्त कर लेंगे, जो हमें बताएगी कि आइसक्रीम विक्रेता ने मैंगो आइसक्रीम से 20 चॉकलेट आइसक्रीम अधिक बेची है। आज हमने सीखा चित्रालेख क्या होते हैं। अगले वीडियो में समझेंगे इन्हें कैसे खींचा जाता है।